आपने अपने आसपास किंग कोबरा और कोबरा सांप को ही देखा होगा, लेकिन आज हम आपको दस तरह के कोबरा सांप के बारे में बताएंगे। नंबर एक, इंडियन कोबरा। यह प्रजाति भारत में आम है। इसके काटने से व्यक्ति की मौत तक हो सकती है। यह अक्सर इंसानों से दूर ही रहना पसंद करते हैं। नंबर दो, किंग कोबरा। किंग कोबरा दिखने में अट्ठारह फीट लंबा होता है। यह अपने जहर से एक हाथी तक की जान लेने की क्षमता रखता है। नंबर तीन, मोनोक्लेड कोबरा। यह सांप दक्षिण पूर्व एशिया के कुछ हिस्सों में पाया जाता है। यह दिखने में भले सुंदर लगे, पर यह बेहद आक्रामक होता है। यह सात फीट लंबा होता है। नंबर चार, मिस्र का कोबरा। यह दिखने में आठ फीट लंबा होता है। इस सांप का कनेक्शन पौराणिक कथाओं में भी है। वैसे तो इसके शिकार पक्षी, छोटे स्तनधारी जीव और छिपकलियां होती हैं, लेकिन यह और सांपों को भी खा सकता है। इसका जहर भी जहरीला होता है। नंबर पांच, Mozambique spitting cobra. Cobra की यह प्रजाति उप-सहारा अफ्रीका में पाया जाता है। इसका जहर भी आंखों की रोशनी छीन सकता है। नंबर छह, वन कोबरा। कोबरा की यह प्रजाति नौ फीट लंबी होती है। मध्य और पश्चिमी अफ्रीका में इसे ज्यादा पाया जाता है। नंबर सात, फिलीपीन कोबरा और कोबरा प्रजातियों में यह छोटा होता है। इसकी लंबाई भी तीन से तीन दशमलव पांच फीट तक होती है। इस सांप के काटने के बाद अगर तुरंत इलाज न मिले तो इंसान की तीस मिनट में मौत हो सकती है। नंबर आठ, समर कोबरा। यह सबसे विषैले कोबरा में से एक होते हैं। इसके जहर में न्यूरोटॉक्सिन और साइटोटॉक्सिन दोनों होता है। नंबर नौ, banded water cobra. Cobra सांप की यह प्रजाति मध्य अफ्रीका में पाई जाती है। यह नदियों, झीलों जैसी जगहों में रहना पसंद करते हैं। उकसाने पर काटने के बाद यह शिकार को लकवाग्रस्त कर सकता है। नंबर दस, कैस्पियन कोबरा। इसे सबसे घातक माना जाता है। यह मध्य एशिया के कुछ हिस्सों में पाया जाता है। यह काफी